हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम उमैर है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel student of bakers. आज मैं आपको बहुत ही मज़ेदार red velvet cupcake के बारे में बताऊंगा। बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है, बिल्कुल सॉफ्ट, फ्लफ़ी और टेस्ट में भी बहुत अच्छे हैं। कलर भी इनका बहुत अच्छा होगा। घर में आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। चार अंडे लेने हैं आपने। इसमें आपको 24 cupcake बनेंगे, जो स्टैंडर्ड साइज़ होता है, बेकरीज़ में मिलता है cupcake, उस साइज़ के 24 cupcake बनेंगे, 24। इसमें 260 ग्राम आपने आइसिंग शुगर, पिसी हुई चीनी जो होती है, उसे ऐड करना है। और वनीला अगर आपने पाउडर है तो वो भी अभी साथ ही ऐड कर लेना है, 1 स्पून। इसको थोड़ा सा चला के मिक्स कर लें। पहले किसी चम्मच वगैरह के साथ मिक्स कर लें, ताकि अगर आप इसे एकदम से चलाएंगे तो शुगर उड़ती है हवा में। आप चाहें तो जो लिक्विड इंग्रेडिएंट्स हैं सारे वो एक ही बार ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं एक एक करके ऐड करूँगा ताकि इजीली समझ में आ जाए। शुगर को इसको आपने थोड़ा सा मिक्स करके थोड़ा फ्लफ़ी कर लेना है पहले। इससे ये है कि cupcake थोड़े फ्लफ़ी बनेंगे और ऊपर उनके जब बेक होने के बाद ऊपर जो क्रैक आ जाता है वो नहीं आएगा, ऊपर से बिल्कुल प्लेन बनेंगे। टेक्सचर ऊपर से उनका शाइनिंग होगा। आइसिंग शुगर उसको मिक्स करने के बाद 100 ग्राम Yogurt ऐड किए, दही ऐड किए इसमें, और साथ ही 20 एम एल, बीस एम एल milk इसमें ऐड किया नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे, दोनों चीज़ें, Yogurt भी और milk भी। उसके बाद 50 एम एल कंडेंस milk आपने ऐड करना है इसमें और मिक्सर को चला देना है। इसको अब अच्छी तरह चलाना है, तकरीबन 2 से 3 मिनट चलाना है। आप चाहें तो एग और शुगर को फ्लफ़ी भी कर सकते हैं, जिस तरह नॉर्मल जो वनीला केक स्पॉन्ज होता है वो बनाते हैं तो उसे फ्लफ़ी करते हैं। 240 एम एल, दो सौ चालीस एम एल oil add करना है। ऑयल आपने धार बना के इस तरह डालना है। साथ में अगर आप विस्क से ऐड कर रहे हैं ऑयल तो आपने उसको हिलाते रहना है और ऑयल ऐड करते रहना है। अगर मिक्सर से करते हैं तो लो स्पीड पे इसको मिक्स करना है। एकदम से सारा ऑयल नहीं डालना। जो केक फ्लफ़ी हुआ आता है, जो मिक्सचर ऑलरेडी थोड़ा फ्लफ़ी हुआ हो, वो बैठ जाता है नीचे।
ये हो गया रेडी है। अभी इसमें हम ड्राई जो इंग्रेडिएंट्स है इसके वो ऐड करेंगे। 300 ग्राम आपने फ्लोर ऐड करना है। उसमें half teaspoon baking soda add करना है और two teaspoon baking powder add करना है आपने इसमें। और इसको मिक्स कर लेना है, चम्मच चम्मच के साथ कर लें या छाननी के साथ छान लें। Half teaspoon cocoa powder है, चॉकलेट पाउडर वो ऐड कर दिया है। इससे ये होगा कि कलर थोड़ा डार्क रेड हो जाएगा। अगर आप नहीं ऐड करना चाहते तो ना करें, red colour भी अच्छा हो जाता है। इसके बाद हम पाउडर कलर जो होता है red colour, वो इसमें ऐड करेंगे लिक्विड में। Half spoon, half tea spoon मैंने ऐड किया इसमें। इसको आपने फ्लोर वगैरह में ऐड नहीं करना। अगर आप पाउडर कलर यूज़ कर रहे हैं तो फ्लोर में ऐड नहीं करना, क्योंकि उससे अच्छी तरह ये मिक्स नहीं होता। या तो पानी में मिक्स करके ऐड कर लें, और या फिर डायरेक्ट जो लिक्विड हमने बना लिया उसमें ऐड करके मिक्सर से उसको अच्छी तरह मिक्स कर लें, तब इसका कलर अच्छा आता है। ये मिक्स हो गया। कलर आपने चेक कर लेना, अगर आपका कलर अच्छी क्वालिटी का नहीं है तो मज़ीद और ऐड कर लें जब तक वो इधर रेड ना हो जाए। जितना रेड ये इधर है, बेकिंग के बाद भी उतना ही नज़र आएगा। फ्लोर का सेम सिस्टम है जिस तरह केक स्पॉन्ग बनाते हैं, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, एकदम से ऐड नहीं करना। इस तरह थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएं और साथ में मिक्स करते जाएं। स्पैचुला ले लें या हाथ के साथ कर लें तो ज़्यादा बेहतर है अगर फ़र्स्ट टाइम बना रहे हैं, वरना चम्मच वगैरह के साथ भी अच्छी तरह हो जाता है मिक्स। अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स होने के बाद इसका ये कलर आ जाता है। इसमें half teaspoon chocolate powder add हुआ हुआ है। इसमें 24 कप केक बनेंगे। तो 24 कप केक के लिए आपने केसेस जो कप केक की होती है लगा लेनी है। इसको फिल ज़्यादा नहीं करना क्योंकि ये फूलता थोड़ा ज़्यादा है। तकरीबन दो चम्मच इसमें डल जाती हैं, दो से अढ़ाई चम्मच। जो केसेस होती है, केसेस के दो हिस्से आपने फिल करना है, एक हिस्सा उसका खाली रखना है। इसी तरह आपने बाकी भी सब फिल कर लेने हैं। ज़्यादा फिल नहीं करना क्योंकि बेक होने के बाद फूल के बाहर निकल आता है, फटता नहीं है लेकिन बाहर ऐसे निकल आता है साइडों पे, जो अच्छा नहीं लगता।
बेकिंग के लिए इसको लो टेम्परेचर पे बेक करना है। मैंने 150 रखा है। अगर आपके पास गैस का है तो 160 पे इसको 20 मिनट लग हाथ लगा के चेक भी कर सकते हैं। अगर आप उसे दबाएं थोड़ा सा, दबा के अगर वो दोबारा ऊपर आ जाए तो समझे बेक हो गए। ओवर बेक नहीं करना, वरना कलर थोड़ा ब्लैक हो जाता है। जो डाउन साइड है इसकी उधर से थोड़ा ब्लैक हो जाता है, तो वो भी अच्छा नहीं लगता फिर। और टेम्परेचर कम ही रखना है। कोशिश करें 140, अगर इलेक्ट्रिक ओवन है 140 से 150, अगर गैस ओवन है तो 150 से 160 टेम्परेचर आपने रखना है। केक आपका बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा अंदर से और कलर भी बिल्कुल परफेक्ट आएगा। इसमें बेकिंग कुछ लोग बे ओवर टेम्परेचर करते हैं तो उनका कलर फिर अच्छा नहीं आता। इसमें red velvet cake में कलर थोड़ा टेम्परेचर कम रखना होता है और बेक भी ये बहुत जल्दी हो जाता है। वीडियो को लाइक कर दिया करें, अगर पसंद आ जाए तो सब्सक्राइब भी कर दें।